नमस्कार मित्रों, आज प्रस्तुत है जयशंकर प्रसाद का जीवन एवं साहित्यिक परिचय। जयशंकर प्रसाद जी की जीवनी एवं साहित्यिक परिचय। प्रस्तावना। महाकवि जयशंकर प्रसाद जी की गिनती हिंदी साहित्य के महानतम साहित्यकारों में की जाती है। हिंदी कविता, नाटक, कहानी, निबंध एवं उपन्यास आदि विधाओं में कालजयी रचनाओं का सृजन करके उन्होंने साहित्य में अपूर्व योगदान दिया है। आधुनिक हिंदी के खड़ी बोली काव्य की छायावादी शैली के प्रवर्तक के रूप में बाबू जयशंकर प्रसाद का स्थान सर्वोपरि माना जाता है। उन्हें छायावादी काव्य के चार प्रमुख स्तंभों में से एक माना जाता है। अन्य तीन स्तंभ सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, सुमित्रानंदन पंत और महादेवी वर्मा हैं। नाटक लेखन के क्षेत्र में भारतेंदु के बाद वे एक अलग धारा बहाने वाले युग प्रवर्तक नाटककार रहे, जिनके नाटक आज भी पाठक न केवल चाव से पढ़ते हैं, बल्कि उनकी अर्थगर्भिता तथा रंगमंचीय प्रासंगिकता भी दिनों दिन बढ़ती गई है। इसके अलावा कहानी और उपन्यास के क्षेत्र में भी उन्होंने कई यादगार कृतियां दी हैं। भारतीय दृष्टि तथा हिंदी के विन्यास के अनुरूप गंभीर निबंध लेखक के रूप में वे प्रसिद्ध रहे हैं। उन्होंने अपनी विविध रचनाओं के माध्यम से मानवीय करुणा और भारतीय मनीषा के अनेकानेक गौरवपूर्ण पक्षों का उद्घाटन कलात्मक रूप में किया है। जन्म। इनका जन्म 30 जनवरी अठारह सौ नवासी ईस्वी को काशी वाराणसी के गोवर्धन सराय में हुआ था। इनके पिता का नाम बाबू देवी प्रसाद और माता का नाम मुन्नी देवी था। बाबू देवी प्रसाद सुंघनी साहू के नाम से वाराणसी नगर में विख्यात थे। इनका परिवार सुरती, तंबाकू, सुंघनी आदि का व्यवसाय करता था। उनके परिवार में दान पुण्य और कलाकारों के आदर की परंपरा थी। शिक्षा दीक्षा।
प्रसाद जी ने कक्षा सात तक ही औपचारिक शिक्षा प्राप्त की थी। उनकी आरंभिक शिक्षा घर पर ही हुई थी। कुछ समय के उपरांत ये बनारस के क्वींस कॉलेज में पढ़ने गए थे। इसी बीच वर्ष 1900 में पिता की मृत्यु हो जाने के कारण इनकी पढ़ाई छूट गई। इसके बाद वे बड़े भाई के साथ पारिवारिक व्यवसाय में लग गए। प्रसाद जी की बचपन से ही स्वाध्याय में गहरी रुचि थी। स्वाध्याय और अभ्यास से उन्होंने अंग्रेजी, हिंदी, संस्कृत, उर्दू आदि भाषाओं में काफ़ी योग्यता प्राप्त कर ली थी। उन्होंने वेद, पुराण, इतिहास और दर्शन का काफ़ी गंभीरता से अध्ययन किया था। उनकी काव्य साधना में इसका प्रभाव भी देखा जा सकता है। प्रसाद जी को संस्कृत से बहुत प्रेम था। उन्होंने स्वयं उसका बहुत अच्छा अभ्यास किया था। प्रसाद जी के शिक्षक प्रसाद जी ने सर्वश्री मोहिनीलाल गुप्त उर्फ रसमय सिद्ध, गोपाल बाबा, दीनबंधु ब्रह्मचारी और हरिहर महाराज जी से शिक्षा प्राप्त की थी। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के संस्कृत अध्यापक महामहोपाध्याय पंडित देवी प्रसाद शुक्ल कवि चक्रवर्ती जी को प्रसाद जी का काव्य गुरु माना जाता है। संघर्षपूर्ण जीवन। प्रसाद जी का जीवन कठिनाइयों से भरा हुआ रहा। वर्ष 1900 में उनके पिता का देहांत हो गया, जब वह केवल बारह वर्ष के थे। वर्ष 1905 में उनकी माताजी का और 1907 ईस्वी में उनके बड़े भाई शंभुरत्न का निधन हो जाने के कारण प्रसाद जी पर मानो आपदाओं का पहाड़ टूट पड़ा था। इनकी आर्थिक स्थिति बिगड़ गई तथा व्यापार भी लगभग समाप्त हो गया। कुछ पैतृक संपत्ति बेचकर इन्होंने पुराने ऋण से मुक्ति पाई, परंतु इनका जीवन संघर्षों और झंझावातों में ही फंसा रहा। व्यक्तित्व।
प्रसाद जी का शरीर हृष्ट पुष्ट था। वे खूब व्यायाम करते थे, शतरंज के शौकीन थे और पाक कला में भी उन्हें निपुणता प्राप्त थी। उनका स्वभाव सहज और सरल था। वे सदैव मुस्कराते रहते थे। वे विनोद प्रिय व्यक्ति थे। उन्हें अपने मित्रों के साथ हंसी मजाक करना अच्छा लगता था। वैवाहिक जीवन। प्रसाद जी का दाम्पत्य जीवन भी ऐसी ही कठिनाइयों से घिरा रहा। उन्होंने तीन शादियां की थीं। उनका पहला विवाह 20 वर्ष की अवस्था में विंध्यवासिनी देवी के साथ हुआ था, लेकिन वर्ष 1916 में क्षय रोग से पत्नी का देहांत हो गया। परिवार के आग्रह पर 1917 ईस्वी में उन्होंने सरस्वती देवी से दूसरा विवाह किया, किंतु यह सुख भी अधिक समय तक नहीं रहा। वर्ष 1919 ईस्वी में क्षय रोग से ही इस पत्नी का भी निधन हो गया। 1921 ईस्वी में उनका तीसरा विवाह कमला देवी के साथ हुआ। कमला देवी से ही उन्हें एकमात्र पुत्र रत्न शंकर की प्राप्ति हुई। निधन। यद्यपि प्रसाद जी बड़े संयमी थे, किंतु संघर्ष और चिंताओं के कारण इनका स्वास्थ्य खराब हो गया। इन्हें एक्चमा रोग ने धर दबोचा। इस रोग से मुक्ति पाने के लिए इन्होंने पूरी कोशिश की, किंतु सन 1937 ईस्वी की 15 नवंबर को रोग ने इनके शरीर पर अपना पूर्ण अधिकार कर लिया और वे सदा के लिए इस संसार से विदा हो गए। प्रसाद जी अपनी महान रचनाओं के रूप में आज भी अमर हैं। साहित्यिक योगदान। प्रमुख कृतियां। प्रसाद जी को बाल्यकाल से ही कविताएं लिखने का शौक था। प्रारंभ में वे कलाधर नाम से ब्रज भाषा में कविताएं लिखते थे। उनकी पहली प्रकाशित कविता सावन पंचक है, जो वर्ष 1986 ईस्वी में भारतेंदु पत्रिका में प्रकाशित हुई थी।
बाद में वे खड़ी बोली हिंदी में कविताएं लिखने लगे, जिसमें आपको बहुत अधिक सफलता मिली। प्रसाद जी की प्रमुख कृतियां इस प्रकार हैं। काव्य की पुस्तकें आंसू, कामायनी, चित्राधर, लहर, झरना। कहानी आंधी, इंद्रजाल, छाया, प्रतिध्वनि। प्रसाद जी की अंतिम कहानी सालवती है। उपन्यास तितली, कंकाल, इरावती। नाटक सज्जन, कल्याणी परिचय, चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, अजात शत्रु, प्रायश्चित, जन्मेजय का नागयज्ञ, विशाख दत्त, ध्रुव स्वामिनी। निबंध काव्य कला एवं अन्य निबंध। जयशंकर प्रसाद जी की ख्याति व्यंजना प्रधान शैली जो छायावाद के रूप में चर्चित हुई, उनकी पहली रचना आंसू है, जिसमें श्रृंगार और वेदनाओं की अभिव्यक्ति है। कामायनी जो इनकी अंतिम रचना है, एक वैदिक आख्यान है। एक नाटककार के रूप में प्रसाद जी ज्यादा विख्यात हुए। चंद्रगुप्त मौर्य, अजात शत्रु, राज्यश्री, स्कंदगुप्त, करुणालय, विशाखा, ध्रुव स्वामिनी और एक घूंट आदि उनके प्रसिद्ध नाटक हैं। जहां एक घूंट सामाजिक, वहीं कामना लाक्षणिक, बाकी सब ऐतिहासिक नाटक की श्रेणी में आते हैं। जयशंकर प्रसाद जी न केवल कवि और नाटककार थे, बल्कि एक अच्छे कथाकार भी थे। सत्तर से ज़्यादा कहानियाँ पांच खंडों में प्रकाशित हुई हैं, जबकि उन्होंने मात्र दो उपन्यास कंकाल और तितली लिखे हैं। प्रसाद जी के निबंध भी उच्च स्तरीय हैं, जिनमें कला, कविता, छायावाद आदि के संबंध में उन्होंने अपने विचार प्रकट किए हैं। भाषा शैली। भाषा जिस प्रकार प्रसाद जी के साहित्य में विविधता है, उसी प्रकार उनकी भाषा ने भी कई स्वरूप धारण किए हैं। उन्होंने भाषा का प्रयोग विषयों के अनुसार किया है।
प्रसाद जी की भाषा में संस्कृत के तत्सम शब्दों की बहुतायत है। भावमयता इनकी भाषा शैली की प्रधान विशेषता है। भावों और विचारों के अनुकूल शब्द इनकी भाषा में सहज रूप से आ गए हैं। शैली। प्रसाद जी की शैली को पांच भागों में रखा जाता है। विचारात्मक शैली, अनुसंधानात्मक शैली, इतिवृत्तात्मक शैली, चित्रात्मक शैली और भावात्मक शैली। विभिन्न विधाओं में साहित्य सृजन करके विभिन्न विधाओं में साहित्य सृजन करके प्रसाद जी ने हिंदी साहित्य में अतुलनीय योगदान दिया है। अपनी रचनाओं के रूप में वे अमर हैं और छायावाद के प्रमुख स्तंभ के तौर पर उन्हें सदैव याद रखा जाएगा। तो मित्रों, आज हमने जयशंकर प्रसाद की जीवनी और उनके साहित्यिक परिचय को पढ़ा। परीक्षाओं की दृष्टि से यह जीवनी बहुत महत्वपूर्ण है, इम्पोर्टेंट है। आप इसे बार-बार सुनिए, देखिए और संभव हो तो अपनी कॉपी में इसको लिखकर याद कीजिए, अपने शब्दों में इसको लिखिए। तो मित्रों, ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा हो तो लाइक कर लीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिए इस चैनल को। साथ ही दबा दीजिए बेल आइकॉन ताकि हमारे आगामी परीक्षा उपयोगी वीडियो आपको मिलते रहें। बहुत धन्यवाद।